सभी मित्रों को नमस्कार। मित्रों स्वागत आपका RAITHAN यूट्यूब चैनल पर। साथियों हम बात करने जा रहे हैं जालौर का साका। पिछले एंटीबायोटिक में मैंने आपको सिवाना का साका दिया था और यहां देख के दे रहा हूं जालौर का साका। सवाल बनता है क्योंकि जालौर का दिल्ली सल्तनत से संबंध आपके सिलेबस में होता है मित्रों। जालौर के चौहान तो होते ही हैं, उसके साथ ही दिल्ली सल्तनत से इसका संबंध जोड़ा जाता है और वहां आता है अलाउद्दीन खिलजी। मैंने आपको पूरी तरीके से समझाने का प्रयास किया था सिवाना का साका में कि सिवाना जालौर दुर्ग की कुंजी कहलाता है और मारवाड़ के राजाओं की शरणस्थली कहलाता है। मारवाड़ की संकटकालीन राजधानी भी सिवाना है और 1308 में अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना पर अधिकार कर लिया। उसके बाद मुख्य समस्या थी जालौर। जालौर के कौन थे? कानड़देव। अब कानड़देव जालौर के और वहां देखिए दिल्ली के अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी साम्राज्य विस्तार करना चाहता था और आपको पता है, कई बार चर्चा की है मैंने, गुजरात आक्रमण के समय कानड़देव के पिता सामंत सिंह चौहान जालौर के चौहान शासक हुआ करते थे बारह सौ अट्ठानवे निन्यानवे में, क्योंकि कानड़देव तो 1305 में राजा बना है। अगर पूछा जाए कि अलाउद्दीन खिलजी के गुजरात अभियान के समय, सोमनाथ के मंदिर के अभियान के समय जालौर का शासक कौन था, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अभी भी आप लोग क्या लिखेंगे मित्रों, कानड़देव लिखेंगे। मैं वादा करता हूं आप लोगों से, पक्का कानड़देव लिखेंगे आप लोग। मित्रों सामंत सिंह चौहान चौहान शासक हुआ करता था, उसने इस सेना को अपने राज्य से नहीं गुजरने दी। तो अलाउद्दीन खिलजी के जालौर पर अटैक के हमें दो कारण मिलते हैं। एक मिलता है मित्रों, दो हमें, आपने कभी नाम सुना हो पद्मनाभ का, किसका नाम सुना हो? पद्मनाभ का। अगर पद्मनाभ का आपने नाम सुना है तो इनकी दो पुस्तकें हैं, एक है कानड़देव प्रबंध, कानड़देव प्रबंध, और दूसरी है मित्रों वीरमदेव सोनगरारी वाता, वीरमदेव सोनगरारी वाता। कानड़देव प्रबंध कह रहा है कि भाई उसका बदला लेने के लिए जालौर पर अटैक किया, जबकि वीरमदेव सोनगरारी वाता कह रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी की एक बेटी थी फिरोजा और कानड़देव के पुत्र बेटी थी साथियों, बेटा था उनका नाम था वीरमदेव। सोनगरा वहां के चौहानों का गोत्र है। ठीक है, अब तो मजे वाली बात चल रही है साथियों, अब तो अब तो ऐसा लग रहा है हाँ ठीक है गुरुजी कुछ होने वाला है, तुम्हें ऐसी बातें चाहिए, ठीक है, लेकिन थोड़ा मर्यादित रहते हुए, मर्यादित रहते हुए मनोरंजन चले साथियों। भाई बहन भी अगर एक साथ बैठे तो ऐसे मनोरंजन में कोई बुराई भी नहीं है। तो साहब प्रेम प्रसंग की बात आई तो बोला कि ऐसा है विवाह कर लो, वीरमदेव ने मना कर दिया, विवाह नहीं किया और साथियों इस वजह से अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया। कारण कोई भी रहा हो, लेकिन कुल मिला के अलाउद्दीन खिलजी साथियों साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था, अपना परचम लहराना चाहता था और इसी नीति के तहत उसने रणथंभौर पर अटैक किया, चित्तौड़ पर अटैक किया, जालौर पर अटैक किया, सिवाना पर अटैक किया। ध्यान रखें आप लोग, एक क्रम जरूर लगवा लेता है, पहले रणथंभौर अभियान, फिर चित्तौड़ अभियान, फिर सिवाना अभियान, फिर जालौर अभियान। साथियों सेना आई और सेना किसके नेतृत्व में आई? कमालुद्दीन गुरु के नेतृत्व में यहां पे सेना आई।
यहां के जो राजा थे उन राजा का नाम क्या है? कानड़देव। साथियों यहां इस दुर्ग के बारे में एक बात कही गई थी कि ऐसा परकोटा जालोर दुर्ग का परकोटा है, वे कहीं दूसरी जगह नहीं है, इस परकोटा को तोड़ नहीं पाया। अलाउद्दीन खिलजी ने कमालुद्दीन गुर्ग को भेजा और साथियों कूटनीति से काम लिया। बोला हम दुर्ग के अंदर कैसे जाएं? सिवाना दुर्ग पे हमने अधिकार किया था, सिवाना दुर्ग पे तो हमने क्या किया, गौरक्त मिला दिया भायला नमक सरदार से, लेकिन अब इसके अंदर कैसे जाए साथियों? तो यहां विश्वासघात करेगा दहिया सरदार बीका। कौन करेगा? दहिया सरदार बीका। वे अंदर जाने की विधि बताएगा। कुछ लोग कहते हैं ऐसा है कि दुर्ग के चारों तरफ बोला ऐसा एक भाग को मिट्टी का बना हुआ है, बोले ऐसे राई लाइए और राई को चारों तरफ बखेर दिया, ऐसे ऐसे राई को चारों तरफ बखेर दी। बोले जहां से मिट्टी से बना होगा वहीं क्या दे देगी, राई अंकुर दे देगी साथियों। तो सैकड़ों गुना भावों में राई खरीदी गई। तो इसलिए कहते हैं भाई जैसे रात को पता लगा यार राई तो बहुत महंगे भाव में बिकी है, तो चले भाई अपन और लाए साहब, मेरा जैसा गया, बोला ऐसे करते हैं ठीक है कि हम लोग तगड़ा लेके चले साथियों। तो फिर हुआ क्या, लेके गए साहब, तो कहा बोले राई का भाव तो रातों रात ही बीत गया, अब राई के भाव नहीं रहे। क्या कहा, अब राई के भाव नहीं रहे। राई के भाव थे लेकिन वे रातों रात ही क्या हो गए, खत्म हो गए। तो राई के भाव रातों रात ही खत्म हो गए, राई का भाव बीत गए साथियों, ये ध्यान रखें आप लोग। तो ये कहावत बनी, राई के भाव तो रातों रात ही बीत गए। ये दहिया सरदार बीका ने विश्वासघात किया। अलाउद्दीन खिलजी की सेना अंदर प्रवेश की साथियों। केसरिया कानड़ देव और उनके पुत्र कौन है, वीरमदेव सोनगरा। सोनगरा यहाँ के जो चौहान है उन चौहानों का गोत्र है। तो कानड़ देव और वीरमदेव सोनगरा के नेतृत्व में साथियों केसरिया हुआ। यहाँ जौहर किया गया था, वे जेतल दे के नेतृत्व में हुआ। बात आए जौहर की, तो जौहर किसने किया, जेतल दे के नेतृत्व में जौहर हुआ। जालोर पर अधिकार कर लिया साथियों। यहाँ ये चौहान शाखा खत्म होती है और यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी जालोर का नाम बदल के जलालाबाद कर देते हैं। जिस प्रकार से चित्तौड़ का नाम साथियों खिजराबाद करते हैं, उसी तरीके से सिवाना का नाम खेराबाद करते हैं और उसी तरीके जालोर का नाम क्या करते हैं, जलालाबाद रखते हैं। क्या रखते हैं, जलालाबाद। मित्रों यहां पे अलाउद्दीन खिलजी ने एक तो तोप मस्जिद का निर्माण करवाया, दूसरा अलाई दरवाजा बनवाया, फिरोजा का मकबरा यहां बना। ये इमारतें यहां बनी है, तोप मस्जिद, अलाई दरवाजा। तोप मस्जिद तोप जैसी आकृति करने से तोप मस्जिद कहते हैं, इसे अलाउद्दीन खिलजी की मस्जिद भी कह सकते हैं। तोप मस्जिद, अलाउद्दीन खिलजी की मस्जिद, अलाई दरवाजा, फिरोजा का जो मकबरा है ये यहाँ बनवाए। और साथियों यहाँ इनके भाई है, यहाँ तो चौहान शाखा समाप्त होगी। जो चौहान कीर्तिपाल चौहान ने जालोर में चौहान वंश की नींव रखी साथियों, वे चौहान यहाँ खत्म हुए। इन्हीं के भाई थे मालदेव चौहान। जो मालदेव चौहान है कानड़देव के भाई थे, जिनका उपनाम मूछाला मालदेव था। क्या नाम था? मूछाला मालदेव। खिजरा खा को इन्होंने चित्तौड़ देगा और इन्हीं के पुत्र को राणा अमीर तेरह छब्बीस में पराजित करके चित्तौड़ पर राजा बनेगा। कहने का मतलब मालदेव चौहान कानड़देव चौहान के भाई है, लंबी लंबी मूछा रखते हैं, इसलिए मित्रों मूछाला मालदेव कहते हैं। ये मालदेव चौहान अलाउद्दीन खिलजी के शरण में जाता है और खिजरा खा अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ जीत के अपने पुत्र खिजरा खा को देता है, खिजरा खा इस मालदेव चौहान को देता है और साथ ही मालदेव चौहान के पुत्रों को ही पराजित करके कौन कौन राणा शाखा का हमीर चित्तौड़ का राजा बनता है 1326 में। तो मित्रों ये आपके सवाल बनते थे सिवाना दुर्ग से, जालौर दुर्ग से, सिवाना के चौहान से, जालौर के चौहानों से, दिल्ली सल्तनत का जालौर संबंध। साथियों मात्र पांच पांच मिनट के दो एंटीबायोटिक बने साथियों। चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटी निशान दबा देना, हमारा RAITHAN टेलीग्राम को साथियों ज्वाइन करना, RAITHAN की पुस्तक पढ़ना, RAITHAN के नोट्स पढ़ना, राजस्थान जीके में साथियों आप प्यार प्रेम RAITHAN को देते रहना। ये RAITHAN भरोसा दिला रहा है कि राजस्थान जीके में आपको नंबर वन देके जाएगा। साथियों कितनी मेहनत करनी पड़ी, सामाजिक सरोकार चल रहा है साथियों, तो सामाजिक सरोकार में सब भाई बहन इसे मदद करें साथियों। भगवान आप सबका हमारा भला करेगा। धन्यवाद, thank you, Ram Ram साहब।